इस कारिक्रम के पुन्यार जखें श्री वर्धुमान श्वेतामबर्स थानक वासी जैन श्रावक संग ट्रस्ट उपाध्याई प्रवर्प्रवर्प्रवीन रुशी चातुर्मा समिती यहारियला बन करके जीना है इक होता हैं सुधा में बन करके जीना है इस अध्याएं में गई हुई बाते आज की अराधना की यह जूत्रव्या अध्याद्यश्ट है हम सभी के सामने एक दो आप्शन देते हैं, जहरीला बनकर के जीना है, कि अमृत में सुधा में बनकर के जीना है, जो जहरीले बनकर के जीते हैं, उनके इस जीवन में भी गर्धा होती है, निंदा होती है, तिरसकार होता है, अगले जन्वों में भी उनका तिरस्कार ही होता है वर्तमान भी उनका तिरस्कार में रेता है भविश्य भी उनका दुद्कार में ही बिता है परमात्मा फरमाते जो इन दोशों को छोड़ देता है इन दोशों से जो बसता है उसका जिवन अम्रूत में बन जाता है परम पावन हो जाता है वो अर्तमान के भी अराधना करता है और उसका भविश्य भी उज्वल होता है उसका ये जनम भी तिर्थ बन जाता है और भविश्य भी उसका उज्वल तम हो जाता है और भाव सामान्य सोचे बड़ी खतरनाक सोचे जो कुछ मुझे मिलना था वो मिल गया है सुद्द लुख सुद्द लुख जो मनुष्य जन्नत था सुद्द लुख जो बोदी थी सुद्द लुख जो जिनशासन था जो बहुत मुश्किल से मिलता है बहुत कम लोगों को मिलता है वो मुझे मिल गया है ये मिलने के बाद जो यथा सुक में जीता है ऐसा होता है जिवन ने जिनको सहज मिल जाता है वो लाग परवाव हो जाते है ऐसा भी होता है जिनको मुश्किल से मिलता है वो मुश्किल से मिलने के बाद भी लाप परवा हो जाते हैं ठीक है मिल गए आप क्या है एक्जम्पल ले सकते हो आपके जिवन का है बेटी की शादी के लिए बड़ी मुश्किल से बहु को खोच के लाते हो जितनी प्रयासों के साथ जितने सजगता के साथ उसको घर लेकर क्या है घर लाने के बाद उस सजगता रेती है क्या माबाब बनने के लिए जितने प्रयास जितनी तमन्ना जितनी अर्मान रेते है बच्चे को जनम देने के बाद उतनी सजगता रेती है क्या है साथु जीवन मिलने के पहले, एक कपड़ी मिलने के पहले, एक दिक्षा होने के पहले, जितनी उनकंठाई सयमी जीवन के प्रती थी, क्या वो प्राप्त होने के बाद उतनी बनी रही गया, और वो नहीं रहती है, तब जीवन में पाप का रस्ता खुल जाता है, एक सोज बन जाता है, कि सब कुछ मुझे सहद उपलब दे, आहर मिल रहा है, पानी मिल रहा है, सारी सुविधाएं आपको सहद उपलब दे, और सारी सुविधाएं सब उपलब दे, और मैं जानता हूँ, क्या हो रहा है, क्या मैं जनम से जाइन है फिर निर्वान कर लाने की आरादना किसले करूँ क्या जरूत है मुझे उत्राओ देन सुद्र के आरादना करने के इसी लापरवाही में ऐसे लोग प्रमाद में जाते हैं और यह से बाप का उद्गा को होता है जो सारा कुछ प्राप्त होने के बाद निद्रा में खोता है प्रमाद में खोता है जैसे चाहे वे से उठता है जिन से ज्ञान लिया आयरिय वज्जायन सुयं विनम चे गाही है यहां विनए का अर्थै आचासी था साधना टेनिंग जिनसे बहुत प्राप्त किया जिनसे जीवन प्राप्त किया और प्राप्त करने के बाद जब तक उन से ले ना था मत्था रगड़ते रहे हैं और जब मिल गया तो मत्था टक्राना शुरू कर दिया है जिसको कहते हैं गरज सरो और वैद्य मरो गरज पूरी हो गई तो वैद्य मर गया तो भी मुझे परवा दी जो आपने वरिष्ट जोनों का जो आपने भावगणों का आई विवस्तीत अधर नहीं करता है रिसपेक्ट नहीं देता है यह रिसपेक्ट नहीं देना ही उसके जीवन में पापको अमंत्रन देता है चोया यह पढ़ी चोया यह कभी बड़ों ने कहां, कभी गुरू ने कहां कभी खीशी वरिष्ट जन्ने का आए अरे ऐसा नहीं करना चाहिए पहले स्वयम को देखो स्वयम ने क्या किया आए ऐसा उल्टा जवाब देना यह उल्टा जवाब देना इस स्वयम के अहंकार को तीखा बनाता है इस स्वयम के अहंकार को और जहरिला बनाता है और उसके से अपने अंकार को तो समाधन मिल जाता है लिकिन जीमन में पाप का वाइरस आ जाता है, चलते समय, उठते समय, बेटते समय, careless लापरवाई, समधमानी पानानी, बियानी हारियानी, ध्यानी नहीं कैसे चल रहे हैं, उपयोग ही नहीं कैसे बेट रहे हैं, कोई सजगता नहीं मैं कैसे खा रहा हूं, मैं कैसे पी रहा हूं, और यह लापरवाई होना, केरले सोना है, क्रिया में केरले सोना है, उठने, बेटने, खाने, पीने में केरले सोना है, इस स्वयम के हर्ट को हर्ट कर जाना है और जितनी हम केर लेस होते जाते हैं उतनी हम इनर्जी का मिस्यूज करने लग जाते हैं जितनी हम लाप परवाह होते चले जाते हैं उतनी हमारे परपाप के अक्रमन बढ़ते ही चले जाते हैं जितनी हम सजग बनते हैं जितनी हम सवधान बनते हैं अतना है जीवन में पुन्य का जागरन होता हैं दव दवस संग चेई गए बार लोग केते ही हैं के भारा बार जरो करते है, बढ़न गरता थै तो बार बार गरता थोरर इसी बारा बढ़ना गलति करता है, तो गिरता है एंड वार रने किलता है केहर लेस होता ये इसा थै इसलिए गिलता है unity ज़र मारा ठो कर लगते हैं तो प्रमाद में जाता है इसलिए बार-बार ठोकर लगती है मेरे जिंदगी में हमेशे ठोकर ही लगती है क्यों लगती भाई लापरवा हुआ तब ही ठोकर लगी है और यह ठोकर लगने का कारण उलंगन ही अचन्डे है और किसी बात का उलंगन करना हो किसी मर्याता को ब्रेक करना हो, ऐसी एनरजी जागरूत होती है, मज़ा जाती है, और लेकिन वो मज़ा ही सजा दे जाती है, पाव समनेती हो जाए, पड़ी लेही पमत्ते, घर में जाडू लगा रहे हैं, बिछणा आप रहे हैं, और उसमें मोबाइल सुनते हैं, उसमें गी सुनते हैं, पड़ी लेही पमत्ते, कारे करते समय, एक काम करते समय, अपना फोकस दुसरी के तरफ रखना, जो काम कर रहे हैं, उसमें फोकस नहीं रखना, दुसरी तरफ फोकस लगना हैं, बहुत छोटी सी बाग हैं, लेकिन इदी आपने जो काम कर रहे हैं, उसमें फोकस करके दुसरे में फोकस रख दिया, तो अपने अंदर डिस्ट्राक्शन का चारेक्टर, डिस्टर्ब होने का चारेक्टर हम स्वयम में डिवलप कर लेते हैं, बहु माई, पमुहरे थद्दे, लुद्दे अनि गए, अम इसम भ्यागी अचियते, अप्रिय बनता है, जो बतव स्वयम के पास ही रखता है, औरों को नहीं देता है, ऐसे व्यक्ति, पाप के तरफ, पाप के समराज्य के गुलाम बन जाते हैं, जगड़ को जगा था, विवाधम चुवदेरी, कई लोगों को खुजली आती देती है, शांती उनको पसंद नहीं पड़ती है, कोई काम अरा से चल रहा हो ना, तो जाकर उसको टोचेंगे, टोका मारेंगे, कोई चल रहा हो ना तो भीच में टांग आड़ाएंगे, और उसको गिरता हो देख करके मज़ेंगे, विवाधम चुवदेरी, ये सारे जगडों को बढ़ाना, जगडों को जगाना, गडे मुर्दों को अधर्मा में लगा देनी है, उगए, कलहे, रते, आप सोचीए जराएंगे, आपको कौन सी मुवी पसंद पढ़ती है, कौन सा एपीसोड पसंद पढ़ता है, जब बिलकुल प्रेम से चल रहा है हो या जिसमें मार्धान, भाइलांस, सस्पेंस, किसमें प्रेम करते हैंगे कभी बहुत जल्दी में जा रहे हो, और रास्ते में कई संतों को प्रवचन चल रहा हो, और कोई आपको कहें के, DM करके मंगल पांट सुन करके जाो, अरे ने-ने वो जल्दी है, और रस्ते में कई जगणा चल रहा हो तो, क्या लेना देना आपका लेकिन उजगड़े के प्रति अंदर की मोहबत है नहीं उजगड़े के प्रति की मोहबत पापी बनाती है क्लहा पिये जो कलहा में प्रेम करता है जो कलहा से प्रेम करता है जो जगड़े से प्रेम करता है जिसको शांती, सुभाती नहीं है। अधिरासने कुकु ये है, जिसका आसन स्थीर नहीं है। एक आसन स्थीर हो जाए, तो मन स्थीर होने का नास्ता बनता है। स्थीरता से बेटते ही नहीं है। कि इतने चंचल बनकर के जीते हैं कि लगता है कि मानों हवाई चल रही है ऐसी व्यक्ति और जहां बेठे हैं वहां उप्यूक तो नहीं होते हैं जहां बेठे हैं वहां रेते नहीं हैं बेठते कहीं हैं और मन और कहीं भेज देते नहीं सश्य रखे पाएंस हुआई हैं सिज्जम न पड़ी नहीं इस सुत्र पर जरूर चिंतन करना हैं चोटा सा सुत्र है बहुत गहरा सुत्र हैं पाओं पर रजने करके सोना हैं कि चलते ह तो कहीने कई मिटी रज पाऊ को लगती है। उस रज को पाऊं से निकाने बिना कोई सोता है। तो क्या होगा? क्या जीव के हुंसा होगी? क्या किशी को तकलिम होगी? नहीं परमात्मा बहुत गहराई से है। यह सारी देशना जो आपके पास है वो किवल ग्यान के देशना है। यह लॉजिक के देशना नहीं है। आपको पता ही नहीं कि जो मिटी आपके पाऊं को लगी है। उसमें कुन से लेश्चा होगी? उसमें कुन से हाइबरेशन होगी? उसमें कुन से एनरजी होगी? और जिस अंदर की ग्रहन करने की क्षमता बढ़ जाती है और उस समय उस मिट्टी की जी ओरजा है वह अंदर में प्रवेश्च करकर के क्या अतना डिश्टब करेगी इसलिए परमात्मा ने कहा कि कितना चोटा सा सुत्र है कोई इतनी स्वाल तिंग्स की तरफ ध्यान देगा क्या लेकिन यह परमात्मा है कि नहीं पाव पर रज लेकर के मत सोना है आपके इसका प्रैक्टिकल है बाहर के जुद्धे घर में मत लाना है यह हमारे मने चोटे-चोटे सुत्र है कि स्तानक में प्रवेश करने के पहले पाव का पड़्यान करते हैं घर में प्रवेश करने के पहले यह बाहर कहा कहा भटक करके आये हैं पता नहीं कहा कहा का कच्रा लेकर के आ रहे हैं उस कच्रे को लेकर घर में जाना कि उस कच्री क याद करोंगे गुरुद्वारे को गुरुद्वारे में कोई रज ले करके जा सकता है कोई गंदे पाउं से अंदर जा सकता है जुद्धे तो अंदर जा ही नहीं सकते है गंदे पाउं भी अंदर जा नहीं सकते है काश इस सुत्र आपके स्थाने के लिए लगो जाए काश इस सुत्र आपके घर के लिए लगो जाए ये रज लेकर के घर में अना रेश कितना खतरनाक बनता है पता ही नहीं चलता और फिर कहते हैं पता नहीं घर में शांती क्यों नहीं सारे वहिरस तो स्वेम लेकर क्या आए और फिर केते हैं शान्ती क्यों नहीं दूद्द दही विगई ओ आहरी अवग्खानम अरेय ये तो वो कम नहीं जिसको तप में नफरत है सयम से नफरत है गरिश्ट असनिक दाहार निरंगतर करता ही चला जाता है हम चन्ने में विहार कर रहे थे समने से घुमते भे डाक्टर आ रहे थे उन्होंने हमें देखा है गेस्ट्रोलोजिस्ट और हर सर्जन थे और दोनोंने अपना काड हमको दिया क्या बाद भी बले काड इसलिए दे रहे हैं आपको कि आपके पास जो लोग आते हैं वे दिया आपकी बात नहीं माने तो उनको हमारा काड दे देखा है बले चुप चाप खड़ा रहे कहा है क्या मतलब बले आप कहते हैं उन्होंदरी करो गरिष्टा हर मत करो तेल मत खाओ जी मत खाओ ये मत खाओ अपकी बात मान लें तो उनको इस काड की जरूरित रहे है और जो आपकी बात नहीं मानते हैं उनको इक काड बहुत जरूरी हो लगा रहे वही प्रमात्मा के रहे हैं दुद दहि विगई ओ एक समय का भोजन बिना विगई का हूँ, बिना विगई का हूँ, बिना तेल घी का हूँ, और यह जोपूर है, जिसमें पानी तो मेंगा है और घी सस्ता हैं, और पता नहीं क्यों, इतनी तरी, इतनी तरी, मैंने क्यों जोत्पुर में ही देखी कि कढ़ी के उपर भी घी की तेल की परता देए हैं। पता नहीं, क्या करना चाहते हैं। पता नहीं, क्या करना चाहते हैं।